नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं national wide strike in RBI on 26 November 2020 को जो होने वाली है उसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों ये जो Strike कॉल है ये Reserve Bank Worker Union Mumbai and Reserve Bank Employee Association Mumbai की तरफ से ये Strike कॉल दी गई है, जो कि बहुत समय पहले ही इन्होंने इस स्ट्राइक की घोषणा कर दी थी जो कि 26 नवंबर 2020 को होने वाली है। लेकिन इस Strike कॉल के अगेंस्ट बैंक यूनियंस को अपना अलग अलग पक्ष है। बैंक कर्मचारियों की जो officer association AIBOA and AIBOC उनके अलग अलग पक्ष हैं। उनके दोनों की तरफ से जारी किए गए सर्कुलर आपको आज की इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों बैंक कर्मचारियों की All India Bank Officer Association की तरफ से सबसे पहले 14 नवंबर 2020 को एक सर्कुलर जारी किया गया, जिसमें ये कहा गया है कि ये जो स्ट्राइक आने वाली है ऑनवर्ड Strike 26 नवंबर 2020 की जो स्ट्राइक है उसमें हम पार्टिसिपेट करेंगे और CTU and other organisation की फुल सपोर्ट में हम भी स्ट्राइक पे जाएंगे। लेकिन इसके बाद officer एसोसिएशन की जो एक और यूनियन है AIBOC, उसने अपना 22 नवंबर 2020 को सर्कुलर जारी किया। उसमें उन्होंने ये लिखा कि हम इस 26 नवंबर को 2020 को जो स्ट्राइक होने वाली है उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, लेकिन हम उसकी बैकग्राउंड में फुल सपोर्ट करेंगे। एक भाईचारे के तौर पे हम उसकी फुल सपोर्ट करेंगे, लेकिन हम उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। इसके बाद बैंक कर्मचारियों के जो युवा अभी कर्मचारी हैं उनकी तरफ से All India of Federation of UCO Bank Officer AIBOA की काफ़ी विरोध किया जाने लगा कि अगर AIBOC AIBOC strike पे नहीं जा रही, वो एक भाईचारे के तौर पे उसको सपोर्ट करेंगी, इनएक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगी, तो हम क्यों जा रहे हैं, इसका फ़ायदा क्या है। इसके बाद इन्होंने जो सर्कुलर मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ 24 नवंबर 2020 को जारी किया है। इसमें ये लिखा है, इसका सब्जेक्ट यही है कि participation of our federation in national wide strike called by the central trade union as on 26 November. दोस्तों इस सर्कुलर को आप इस वीडियो को पॉज करके ध्यान से पढ़ सकते हो। इसमें उन्होंने यही लिखा हुआ है कि जैसे कि हमें अपने स्टेट यूनिट से ये मेंबर से ये कम्युनिकेशन से मिला है कि जो 26 नवंबर की स्ट्राइक हो रही है उसमें हमें पार्टिसिपेट करने का फ़ायदा क्या है, क्योंकि जो भी bipartite settlement हुई है वो युवा जो अभी कर्मचारी हैं उनके ध्यान से उनकी तरफ से देखा जाए तो सही bipartite settlement नहीं हुई, क्योंकि इसमें 5 डे बैंकिंग का मुद्दा तो ख़त्म हो गया और इसके बाद increase of special pay instead of merger of the basic pay, basic pay को मर्ज करने की बजाय उसको बढ़ा दिया गया। और इसके बाद रिटायरी का जो मुद्दा था पेंशन रिवीजन का, उसको भी सही ढंग से डील नहीं किया गया। उसकी भी अभी कोई पता नहीं गवर्नमेंट की तरफ से कोई अप्रूवल आएगी भी या नहीं।
लेकिन अब जब ऐसे हॉट जो अभी मुद्दे थे उनमें कोई भी सेटलमेंट नहीं हुई तो हमें स्ट्राइक पे जाने की क्या ज़रूरत है। तो इसी सर्कुलर के सबसे लास्ट पैराग्राफ में All India Federation of UCO Bank all AIBOA ने यही लिखा है कि स्ट्राइक कॉल है जो कि 26 नवंबर की, उसको हम एक पैटर्नल सपोर्ट करेंगे और उनकी जो डिमांड्स हैं उनको हम इनएक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे इस, लेकिन हम एक्टिवली इस स्ट्राइक में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। सबसे लास्ट लाइन दोस्तों यही है, would aggressively participate in all the agitations program including strike launched by the UFBU is always। क्योंकि UFBU भी इस स्ट्राइक में पार्टिसिपेट नहीं कर रही, AIBOC भी इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रही, तो फिर AIBO के जो कर्मचारी युवा नेतागण हैं उन्होंने ये बताया कि हम क्यों इस पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस स्ट्राइक में, हमें इसका विरोध करना चाहिए, हम स्ट्राइक पे नहीं जाएंगे। इसी के बाद AIBOE और AIBOC दोनों officer दो यूनियंस हैं, उन्होंने इस स्ट्राइक में ना जाने का फैसला लिया है। लेकिन बैंक कर्मचारियों के जो वर्कमैन स्टाफ मतलब कि award staff and sub staff इस स्ट्राइक में एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे। सो फ्रेंड्स, आपका जो 26 नवंबर की 2020 की स्ट्राइक होने जा रही है, आपका इस स्ट्राइक के बारे में क्या ख्याल है, अपने कमेंट्स अपनी इस वीडियो के नीचे दिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching this video and kindly subscribe our channel for the future informational video. Thank you.